3 December 2023 दिन रविवार का rashifal. ग्रहों की चाल के मुताबिक कल का दिन मिथुन राशि वालों का मन बहुत अधिक खुश रहेगा। कन्या राशि वालों के मन को शांति मिलेगी। कल आपको आपके परिवार का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। सभी राशि के लोगों के लिए रविवार का दिन कैसा रहेगा, तो चलिए जानते हैं। मेष राशि। मेष राशि के जातकों के लिए कल का दिन ठीक ठाक रहेगा। कल नौकरी करने वाले जातकों की बात करें तो कल आपके कार्य क्षेत्र में कुछ तनाव रहेगा, जिसके कारण आप थोड़ा सा परेशान भी हो सकते हैं। किसी से भी गलत वाणी न बोले और गुस्सा भी न करें, अन्यथा बात ज़्यादा बिगड़ सकती है। अपनी वाणी पर संयम रखें तथा सामने वाले से बात करते समय लहजे के दायरे में, में रहें। शिक्षा प्रणाली में जुड़े हुए लोगों के लिए कल कुछ अच्छे कार्य करने से सार्थक परिणाम मिल सकते हैं, जिससे आपका मन बहुत अधिक प्रसन्न रहेगा। आपको आपके जीवन साथी का भरपूर साथ मिलेगा। संतान की ओर से भी आपका मन संतुष्ट रहेगा। यदि आप समाज के हित में कोई कार्य करते हैं तो समाज में आपका मान सम्मान बना रहेगा। व्यापार करने वाले जातकों की बात करें तो व्यापार में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आप यदि पार्टनरशिप में काम करते हैं तो पार्टनर पर भी अधिक भरोसा ना करें, अन्यथा आपको बहुत बड़ा घाटा भी हो सकता है। नौकरी में आपका स्थान परिवर्तन हो सकता है, इसके कारण आपकी वेतन में भी बढ़ोतरी हो सकती है। आपको आपके परिवार का पूरा साथ मिलेगा, जिससे आपका मन खुश रहेगा। बुजुर्गों के आशीर्वाद से आपके सभी कार्य बनेंगे। वृष राशि। वृषभ राशि के जातकों के लिए कल का दिन मध्यम रहेगा। व्यापार करने वाले जातकों की बात करें तो व्यापार में आपको कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। कोई बड़ा प्रोजेक्ट आपके हाथ से निकल सकता है, जिसके कारण आप मानसिक तनाव में भी आ सकते हैं। आप अपने माता पिता की सेहत का विशेष ध्यान रखें, उनकी तबीयत खराब हो सकती है। पेट से संबंधित समस्याओं में किसी प्रकार की लापरवाही ना करें। कल आपको धन का खर्च अधिक करना पड़ सकता है, जिसके कारण आपको आर्थिक तंगी का सामना भी करना पड़ सकता है। बेवजह के कामों पर अधिक धन खर्च न करें, सोच समझ कर चले। अपने हाथ को ज़्यादा खुला ना रखें, थोड़ा रोक कर चले। नौकरी करने वाले जातकों की बात करें तो आपके ऑफिस में आपका दिन बहुत अच्छा बीतेगा, जिससे आपका मन बहुत अधिक खुश भी रहेगा। आपके सहकर्मी आपका पूरा सहयोग करेंगे तथा आपका कार्य समय से निपट जाएगा। कल आप धार्मिक कार्यक्रम में शामिल हो सकते हैं, जिसमें जाकर आपके मन को बहुत अधिक शांति मिल सकती है। कल आपको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है, इसके कारण आपका मन थोड़ा सा परेशान हो सकता है। जीवन साथी का भरपूर साथ मिलेगा। संतान की ओर से आपका मन संतुष्ट रहेगा। मिथुन राशि। मिथुन राशि की जातकों के लिए कल का दिन अच्छा रहेगा। कल आप किसी भी तरह के वाद विवाद से बचे रहें। अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें, अन्यथा आपका किसी से झगड़ा हो सकता है और आपको कोर्ट कचहरी का सामना भी करना पड़ सकता है। यदि आपका जमीन ज़्यादा आपका कोई मामला कोर्ट में फंसा हुआ है तो कल उसका फैसला आपका हक में हो सकता है। आप अपने परिवार के किसी सदस्य के भविष्य को लेकर थोड़ा सा चिंतित हो सकते हैं। नौकरी करने वाले जातकों की बात करें तो कल आपके ऑफिस में बहुत अधिक कार्य का बोझ मिल सकता है, जिसके कारण आप तनाव में आ सकते हैं और आपको थकावट भी हो सकती है।
नौकरी में आपका स्थान परिवर्तन भी हो सकता है। कल आप अपने परिवार के साथ कहीं बाहर घूमने के लिए जा सकते हैं, जहां पर आपके बच्चे बहुत अधिक मौज मस्ती करेंगे। भविष्य को लेकर आप संतुष्ट रहेंगे। जीवन साथी का भी आपको भरपूर साथ मिलेगा। छात्रों की बात करें तो छात्रों के लिए कल थोड़ा सा दिन व्यस्तता वाला रहेगा। कल आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में बहुत अधिक बिजी रहेंगे, जिसमें आपको सफलता की प्राप्ति भी हो सकती है। कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों के लिए कल का दिन बहुत ही शानदार रहेगा। व्यापार करने वाले जातकों की बात करें तो व्यापार में आपको दिन के समय में थोड़ा सा घाटा हो सकता है, परंतु शाम के समय में आपको धन लाभ की प्राप्ति हो सकती है। कल आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। आप अपने व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए अपने भाई बहनों का सहारा ले सकते हैं। कल आपका मन अपनी संतान की ओर से थोड़ा सा परेशान हो सकता है। नौकरी करने वाली जातकों की बात करें तो नौकरी में आपको तरक्की के अवसर पर प्राप्त हो सकते हैं। आपके अधिकारी आपके कार्य से बहुत अधिक प्रसन्न रहेंगे तथा वह आपके वेतन में बढ़ोतरी भी कर सकते हैं। आपकी रुचि कल धर्म कर्म के कार्यों में अधिक लगी रहेगी। आप किसी मंदिर इत्यादि में जाकर गुप्त दान भी दे सकते हैं। कल आपको धन की किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रहेगी। आपके पास पर्याप्त मात्रा में धन उपस्थित रहेगा, जिससे आपका मन बहुत अधिक खुश भी रहेगा। आपके ऊपर बुजुर्गों का आशीर्वाद रहेगा। जीवन साथी का भी आपको भरपूर साथ मिलेगा। संतान की भविष्य को लेकर आपके मन में थोड़ी सी चिंता हो सकती है। singh rashi. singh rashi के जातकों के लिए कल का दिन थोड़ा सा परेशानी वाला हो सकता है। यदि आपकी बहुत समय से कार्य अटके हुए थे तो वह पूरे नहीं हो सकते हैं, उनमें अभी भी रुकावट आ सकती है। आप अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। कारोबार करने वाले जातकों की बात करें तो यदि आप अपना कोई पैतृक कारोबार संभालते हैं तो उसमें आर्थिक लाभ मिल सकता है। आपके परिवार में कल किसी बात को लेकर वाद विवाद हो सकता है। आप अपनी वाणी पर संयम रखें। छोटा सा वाद विवाद किसी झगड़े का रूप भी ले सकता है। प्रेमी जातकों की बात करें तो आपकी लव लाइफ अच्छी चलेगी। आप अपने प्रेमी के साथ कहीं बाहर रेस्टोरेंट इत्यादि में कैंडल लाइट डिनर करने के लिए जा सकते हैं। कल आप अपने परिवार के सदस्यों से अपने प्रेम के बारे में भी बता सकते हैं। कल आपकी मुलाकात आपके किसी पुराने मित्र से हो सकती है, जिससे मिलकर आपके मन को बहुत अधिक खुशी मिलेगी। जीवन साथी का भरपूर साथ मिलेगा तथा संतान की ओर से भी आपका मन खुश रहेगा। आपके घर में किसी धार्मिक कार्यक्रम करने का प्लान बनाया जा सकता है। कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों के लिए कल का दिन ठीक रहेगा। कल आपका मन कुछ अच्छा और नया खाना खाने का करेगा, जिससे आप बहुत अधिक खुश हो जाएंगे। छात्रों का दिन ठीक रहेगा। छात्र अपनी पढ़ाई में पूरा फोकस करेंगे तथा अपने जीवन में सफलता की प्राप्ति के लिए बहुत अधिक मेहनत भी करेंगे। कल आपकी रुचि पठन पाठन में बहुत अधिक बढ़ सकती है। कल आपका पारिवारिक जीवन बहुत अधिक सुखमय रहेगा। आपको किसी प्रकार का कोई कष्ट नहीं रहेगा। आप अपने जीवन साथी के साथ में बहुत अधिक मस्त जीवन व्यतीत करेंगे। कल आप किसी धार्मिक कार्यक्रम को करने का प्लान बना सकते हैं, जिसमें आपका धन का खर्चा बहुत अधिक हो सकता है। आपका दाम्पत्य जीवन बहुत अधिक सुख में रहेगा। कल शाम को आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ बहुत अधिक अच्छा समय बिता सकते हैं।
आप अपने बड़े बुजुर्गों का सम्मान करें तथा उनके सेहत का अच्छा ख्याल रखें। जीवन साथी का आपको भरपूर साथ मिलेगा तथा संतान की ओर से भी आप प्रसन्न रहेंगे। तुला राशि। तुला राशि के जातकों के लिए कल का दिन ठीक ठाक रहेगा। कल आप संतान की सेहत को लेकर थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं, उन्हें अच्छे डॉक्टर को दिखाएं, सर्दी इत्यादि पर लग सकती है। आप अपने माता पिता के स्वास्थ्य के लिए थोड़ा सा सचेत रहें, उनका स्वास्थ्य कुछ खराब हो सकता है, जिसके कारण आपको परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है। आप यदि कोई वाहन खरीदना चाहते हैं तो आपके लिए अच्छा अवसर है। आपको आर्थिक लाभ की प्राप्ति हो सकती है। कल आपको पैसे की कोई कमी नहीं रहेगी। आपको अपना जीवन निर्वाह करने के लिए पर्याप्त मात्रा में धन प्राप्त होगा। कल आपकी रुचि धर्म कर्म के कार्यों में बढ़ेगी। आप काम के सिलसिले में बाहर शहर में जा सकते हैं, जिसमें आपको कोई नया बड़ा प्रोजेक्ट प्राप्त हो सकता है। उस प्रोजेक्ट को पूरा करने में आपको बहुत अधिक मेहनत करनी होगी, परंतु यात्रा करते समय आप अपने सामान की सुरक्षा अच्छे से करें, अन्यथा आपका कोई कीमती सामान चोरी हो सकता है। छात्रों की बात करें तो छात्र अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस रखें, उन्हें सफलता की प्राप्ति तभी हो सकती है। कल आपके अपने परिवार के किसी सदस्य के बारे में सोचकर बहुत अधिक भावुक हो सकते हैं तथा आपको उनकी बहुत अधिक याद सता सकती है। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए कल का दिन मिला जुला रहेगा। शिक्षा से संबंधित कार्यों में आपको सफलता प्राप्त हो सकती है और आपका मान सम्मान बढ़ेगा। बौद्धिक स्तर पर आपको बहुत अधिक उन्नति मिल सकती है। यदि आप शेयर मार्केट या सट्टा मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं तो आपके शेयर सूचित दामों पर बिक सकते हैं, परंतु कल आपका धन बहुत अधिक खर्च हो सकता है। आप व्यर्थ के कार्यों पर धन खर्च न करें, अन्यथा आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। व्यापार करने वाले जातकों की बात करें तो व्यापार में कल आपको उन्नति प्राप्त हो सकती है। आपका व्यापार बहुत अधिक उन्नति करेगा। यदि आप अपने पार्टनर के साथ मिलकर कोई नया कार्य खोलना चाहते हैं तो उसमें भी आपको लाभ की प्राप्ति हो सकती है। आपका आर्थिक लेवल बहुत अधिक बढ़ सकता है। छात्रों की बात करें तो छात्रों का मनोबल कल किसी बात को लेकर थोड़ा सा डाउन हो सकता है, परंतु आप अपनी पढ़ाई को लेकर थोड़ा सा सावधान रहे। अपनी पढ़ाई को मन लगाकर करें, तभी आपको सफलता की प्राप्ति हो सकती है और आपको कामयाबी अवश्य मिलेगी, परंतु आपको मेहनत भरपूर करनी होगी। धनु राशि। धनु राशि के जातकों के लिए कल का दिल थोड़ा सा चुनौतीपूर्ण रहेगा। कल आपको किसी चीज़ का फैसला करना होगा। आपके निर्णय से आपके परिवार के सदस्य बहुत अधिक खुश रहेंगे। कल आप अपनी वाणी पर संयम रखें, किसी पर भी बिना बात के गुस्सा ना करें। आप अपने माता पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। आपके घर परिवार में किसी धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है, जिसमें आप अपने विशेष अतिथियों को आमंत्रित कर सकते हैं। नौकरी करने वाले जातकों की बात करें तो नौकरी में आपका अच्छा दिन बीतेगा, परंतु आपको कोई बड़ी जिम्मेदारी का कार्य सौंपा जा सकता है, जिसे आप बहुत अच्छी तरह से निभाएंगे। आपकी लव लाइफ के बारे में बात करें तो आपकी लाइफ में बहुत अधिक रोमांस रहेगा। आप अपने प्रेमी के साथ कहीं बाहर घूमने के लिए भी जा सकते हैं।
कल आपको सभी कार्यों में सफलता की प्राप्ति हो सकती है, इसमें आप बहुत अधिक खुश रहेंगे। आपको परिवार का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। संतान की ओर से भी आप संतुष्ट रहेंगे। मकर राशि। मकर राशि के जातकों के लिए कल का दिन बहुत अधिक शानदार रहेगा। नौकरी करने वाले जातकों की बात करें तो आपका आपकी नौकरी में मान सम्मान बरकरार रहेगा। सभी लोग आपके कार्य की बहुत अधिक प्रशंसा करेंगे, जिससे आपका मान सम्मान भी बरकरार रहेगा। आपके अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे। कल आपका धन का खर्च बहुत अधिक हो सकता है। आपका अधिक धन बीमारियों पर खर्च हो सकता है। आप अपने माता पिता की सेहत का विशेष ध्यान रखें, उनको सर या चर्म रोग से संबंधित कोई समस्या परेशान कर सकती है। आप अपने परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थान की यात्रा करने के लिए जा सकते हैं, जहां पर आपके मन को बहुत अधिक शांति मिलेगी। यदि आप शेयर मार्केट या सट्टा मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं तो आप अपने धन का निवेश कर सकते हैं, आपको लाभ प्राप्त होगा। कल आपकी मुलाकात किसी खास व्यक्ति से हो सकती है, जिससे मिलकर आपको बहुत अधिक संतुष्टि मिलेगी। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के लिए कल का दिन ठीक रहेगा। आपके कार्य और व्यवसाय की बात करें तो आपका व्यवसाय थोड़ा सा ढीला रहेगा। आपके व्यवसाय में थोड़ा सा परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, परंतु आप मेहनत करते रहें, आपको कामयाबी अवश्य मिलेगी। कल आपका परिवार में मान सम्मान बरकरार रहेगा। आपके परिवार में किसी बात को लेकर आपके तनाव की स्थिति हो सकती है। आपका आपके जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर वाद विवाद हो सकता है। आप अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें, किसी भी बात को बहुत अधिक ना बढ़ने दें। थोड़ा संयम से काम ले, आपकी सभी परेशानियां जल्दी ही दूर हो जाएंगी। कल आप अपने परिवार के साथ किसी यात्रा पर जा सकते हैं, जहां पर आपके बच्चे मौज मस्ती करेंगे। कल आप अपने खानपान का विशेष ध्यान रखें। किसी भी प्रकार का बाहर का खाना ना खाएं, अन्यथा आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। छात्रों की बात करें तो छात्रों के लिए कल का दिन ठीक रहेगा। आपका मन पढ़ाई में लगा रहेगा तथा आप गलत संगत से दूर भी रहेंगे। नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी कल का दिन अच्छा रहेगा। नौकरी में आपको उन्नति के अवसर प्राप्त हो सकते हैं। मीन राशि। मीन राशि के जातकों के लिए कल का दिन बहुत अधिक शानदार रहेगा। छात्रों की बात करें तो कल आपके अंदर आत्मविश्वास बहुत अधिक रहेगा। आप जिस भी क्षेत्र में कोई परीक्षा देने के लिए जाएंगे, आपको कामयाबी अवश्य मिलेगी, परंतु आप किसी भी प्रकार की ओवर कॉन्फिडेंस से दूर रहे। बस अपनी परीक्षाओं को करने में मेहनत पर ध्यान देते रहे। कल आप कोई नया वाहन खरीद सकते हैं, आपको लाभ की प्राप्ति होगी। कल आप अपने कल पड़ोस में किसी से भी ज़्यादा फालतू की बातचीत ना करें, अन्यथा आपका किसी से बात विवाद हो सकता है। छोटा सा वाद विवाद झगड़े का रूप भी ले सकता है। कल आप किसी को भी धन उधार न दे, अन्यथा आपका पैसा फंस सकता है। वह व्यक्ति आपका पैसा लौटाने में आपको बहुत अधिक परेशान कर सकता है। छात्र कल पढ़ाई करने के लिए किसी दूसरे शहर में जाने का प्लान बना सकते हैं। वहां पर आपको आपकी पढ़ाई के और अधिक अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं, परंतु वहां के माहौल में ढलने में आपको थोड़ा सा समय लग सकता है। कुछ परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। कुल मिलाकर आपका पारिवारिक जीवन सुखमय रहेगा। संतान की ओर से भी आप संतुष्ट रहेंगे। अपने बेटे की भविष्य को लेकर थोड़ा सा चिंतित हो सकते हैं।